नमस्कार, मैं हूं सपना पांडे और आप देख रहे हैं News NETRA का स्पेशल सेगमेंट हेल्थ नेत्र। तो आज हम बात करने वाले हैं उस कॉमन प्रॉब्लम के बारे में जो लड़का हो या लड़की सभी को परेशान करती है, और वो प्रॉब्लम है acne और Pimples की, जो कि टीनेज से लेकर टीनेज के बाद तक भी लोगों को परेशान करती है। लेकिन सोचने वाली बात तब होती है कि क्या सिर्फ एक दो चीजें या फिर डाइजेशन या खाने पीने की वजह से acne या Pimple होते हैं? नहीं, बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं जो कॉज करते हैं acne और Pimple का। और यही बताने के लिए आज हमारे बीच मौजूद हैं आरोग्य मेडिसिटी इंडिया के एमडी और फाउंडर DrmahendraRana। नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत
जी, सभी दर्शकों को भी मेरा बहुत बहुत नमस्कार।
सबसे पहले शुरू करते हैं acne से। तो acne क्या होता है, ये कैसे आपकी स्किन पे विजिबल दिखता है?
देखिए, हमारी जो स्किन है इसमें थ्रू आउट छोटे-छोटे रोम छिद्र होते हैं, छोटे-छोटे पोर्स होते हैं जो Sebaceous ग्लैंड या ऑयल ग्लैंड से जुड़े हुए रहते हैं।
हम्म। जी। जी।
जब ये रोम छिद्र किसी वजह से क्लॉग्ड हो जाते हैं तो हमारे ऑयल ग्लैंड के सेक्रेशन से निकलने वाला ऑयल हमारी स्किन में बहुत ज्यादा मात्रा में हो जाता है।
हम्म। हम्म।
साथ में इसमें अलग-अलग कारणों से बैक्टीरियल ग्रोथ बढ़ जाती है, तो हमारी स्किन में acne अपेयर्स होने लग जाते हैं।
सर, आपने acne बोला, लेकिन उसके साथ एक टर्म जो यूजुअली बहुत ज्यादा, अ, ट्रेंड में रहता है वो होता है Pimple, और लोग उसी से ज्यादा परेशान भी रहते हैं।
हम्म।
तो Pimple में और acne में डिफरेंस क्या होता है?
देखिए, acne एक ब्रॉड टर्म है।
हम्म।
Acne एक कंडीशन है जिसमें स्किन में आपके जो Sebaceous ग्लैंड है और स्किन पोर्स हैं उनमें क्लॉगिन होने के कारण से इन्फ्लेमेशन की कंडीशन पैदा होती है। कई बार ये व्हाइट हेड के रूप में, कई बार ब्लैक हेड के रूप में और कई बार जो है पेप्यूल्स के रूप में स्किन में अपेयर होता है। जब acne पेप्यूल्स के रूप में स्किन में अपेयर होता है, स्किन में इन्फ्लेमेशन की कंडीशन हो जाती है, उन पेप्यूल्स में पस फॉर्मेशन होने लग जाता है, तो तब हम इसको Pimples कहते हैं। तो सिंपल भाषा में कहें तो acne एक कंडीशन है और Pimples एक सिम्टम्स है जो acne की, आ, कुछ स्टेजेस में देखा जाता है।
हम्म। ब्लैक हेड्स और व्हाइट हेड्स कैसे, अ, acne से रिलेटेड है?
जो ब्लैक हेड और व्हाइट हेड है वो भी मेडिकल टर्म में acne के ही टाइप्स हैं या acne के ही दो अलग-अलग कंडीशंस हैं, जिसमें स्किन पोर के ब्लॉक होने के बाद अगर उस पोर के अंदर का जो मटेरियल है वो हमारी सरफेस के नीचे रहता है तो उसको हम व्हाइट हेड कहते हैं।
हम्म।
और कई बार जब वो स्किन सरफेस के ऊपर ब्लैक कलर में अपेयर होने लग जाता है और उसमें मेलेनिन का इन्वॉल्वमेंट होने लग जाता है तो उसको हम ब्लैक हेड कहते हैं।
Acne और Pimple क्यों हो रहे हैं, इनके मेजर कारण क्या है?
पहली तो Acne Pimple की जो कंडीशन होती है वो हार्मोनल कंडीशन होती है जो आपको अर्ली टीनेज से लेकर के और 24-25 की एज तक दिखाई देती है। इसके साथ-साथ अगर हमारी बॉडी में इंसुलिन हार्मोन की मात्रा ज्यादा निकल रही है तो उन Pimples को या उन acne को insulin induced acne and Pimples कहते हैं। इसका मेन कारण होता है हाई शुगर डाइट का इंटेक लेना। तीसरा जो कारण होता है acne और Pimples का, बहुत पॉल्यूटेड एनवायरनमेंट में रहना। ज्यादा पॉल्यूशन की वजह से भी जब हमारी स्किन के पोर्स क्लॉग्ड होते हैं, तो उस क्लॉगिंग की वजह से भी हमारी स्किन का ऑयल सेक्रेशन लॉक हो जाता है और वहां पे इन्फेक्शन होने की वजह से acne और Pimples बहुत ज्यादा मात्रा में हो सकते हैं। चौथा कारण है बहुत ज्यादा स्ट्रेस में रहना, क्योंकि जब हम बहुत स्ट्रेस में रहते हैं उस वजह से भी हमारे हार्मोन्स इंबैलेंस होते हैं, हमारी Sebaceous ग्लैंड में हाई ऑयल सेक्रेशन होता है जो Pimples का कारण बनता है।
क्या खाना चाहिए जिससे कि Pimple से आप बचे रहे और कभी हो ही ना?
अगर आपको बहुत ज्यादा acne और Pimple हो रहे हैं तो आप अपनी डाइट को बहुत बैलेंस्ड रखें, अपनी स्किन को हाइड्रेट रखने के लिए आप पर्याप्त मात्रा में पानी का सेवन करें। खाने में हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि जो भी हम खा रहे हैं उसमें खूब फाइबर हो, खूब विटामिन्स, मिनरल्स, एंटीऑक्सीडेंट हो, ओमेगा थ्री फैटी एसिड की पर्याप्त मात्रा आपके भोजन या आपकी डाइट में शामिल हो। जिंक एक ऐसा माइक्रोन्यूट्रिएंट है कि जो न केवल आपकी स्किन की ऑयलिंग को कम करता है बल्कि साथ ही साथ में जो बैक्टीरियल ग्रोथ स्किन में हो रही होती है उसको भी रिड्यूस करता है। तो जिंक रिच डाइट जैसे कि oyster, chia seed, flax seed, आपके नट्स हो गए, सीड्स हो गए, फाइब्रस फ्रूट हो गए, सनफ्लावर सीड हो गए, तो इनको आपको अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए, क्योंकि जब आप zinc rich, vitamin C rich और एंटीऑक्सीडेंट रिच डाइट का सेवन करेंगे तो आपके acne और Pimples की सीवियरिटी निश्चित तौर पर कम होगी। आप अपनी स्किन को हाइड्रेट रखें और साथ ही साथ में अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखें। अगर आपकी बॉडी में पर्याप्त हाइड्रेशन है तो आपके टॉक्सिन्स बाहर निकलने में आसान होते हैं, वो यूरिन के थ्रू, वो स्टूल के थ्रू बाहर निकलेंगे, और अगर वो टॉक्सिन्स आपके नॉर्मल रूट से बाहर निकल रहे हैं तो आपकी स्किन में उसका नेगेटिव इंपैक्ट कम से कम पड़ेगा।
Ayurveda में क्या कोई ऐसी रेमेडीज हैं जिससे कि Pimple और acne को प्रिवेंट किया जा सके?
अगर आपके acne और Pimples हो रहे हैं तो उस कंडीशन को मिनिमाइज करने के लिए हमारे Ayurveda में बहुत सारे उपाय बताए गए हैं। बहुत सारी ऐसी रक्त शोधक औषधियां जैसे कि नीम, हल्दी, मंजिष्ठा, इनका प्रयोग ब्लड प्यूरिफिकेशन के लिए होता है, बॉडी के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने के लिए होता है ताकि वो टॉक्सिन्स हमारी स्किन से acne और Pimple के फॉर्म में न निकलें। साथ ही साथ में हार्मोनल एग्रीवेशन को कम करने के लिए हमारे यहाँ शतावरी और अन्य कई ऐसी औषधियां हैं जिससे हमारे स्किन में इंक्रीज्ड हार्मोनल एडवर्स इफेक्ट कम से कम रहें। लगाने के लिए भी हमारे यहाँ नीम, हल्दी, यशद भस्म, चंदन, मुल्तानी मिट्टी, गुलाब जल, इनका अलग-अलग रूप में प्रयोग किया गया है, जिनका प्रयोग करने से हम अपने acne और Pimples की मात्रा को कम कर सकते हैं।
सर, फीमेल्स में एक कॉमन क्वेश्चन होता है कि स्किन केयर और कॉस्मेटिक के बाद भी Pimples पॉपअप होते हैं, तो स्किन केयर की वजह से भी Pimples होते हैं?
जो कॉस्मेटिक मेकअप है उसको ज़्यादा लगाएंगे तो आपके स्किन के पोर बंद होंगे, और अगर बहुत देर तक आपके पोर्स बंद रहते हैं तो उसमें ऑयल के एक्यूमुलेशन की वजह से आपको Pimples, acne जैसी कंडीशंस पैदा हो सकती हैं। जो भी स्किन प्रोडक्ट या कॉस्मेटिक प्रोडक्ट हम अपनी स्किन में लगा रहे हैं, क्या वो हमारी स्किन को सूट कर रहा है, हमारी जो स्किन टाइप है उस टाइप से वो प्रोडक्ट मैच करता है, उसमें बहुत ज़्यादा केमिकल, हार्मफुल केमिकल तो नहीं यूज किए गए हैं। तो कभी भी कोई भी आप कॉस्मेटिक या मेकअप या स्किन केयर प्रोडक्ट लेते हैं तो उन प्रोडक्ट को यूज करने से पहले आप अपने स्किन कंसल्टेंट से ये जरूर पता करें कि आपको ये स्किन प्रोडक्ट सूट कर सकता है नहीं, अदरवाइज वो आपकी स्किन को अलग-अलग रूप में हार्म ही करेगा।
सर, स्ट्रेस और हार्मोन्स दोनों ही पिंपल और acne का कॉज का सबसे बड़ा कारण बनते हैं या नहीं बनते हैं?
देखिए, सबसे बड़ा कारण तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन हाँ, ये भी आपके acne Pimples को इंक्रीज करने के एक फैक्टर हैं। बहुत ज्यादा जब आप स्ट्रेस में रहते हैं तो आपकी बॉडी में कई ऐसे स्ट्रेस हार्मोन निकलते हैं जिनकी वजह से आपकी स्किन की Sebaceous ग्लैंड हाइपर एक्टिव हो जाती है। सेम यही कंडीशन जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है या डीएचटी हार्मोन है या एंड्रोजन हार्मोन्स है, एक्सेसिव हार्मोन सेक्रीशन आपके acne और Pimples को बढ़ाते हैं। इसी वजह से जब आप पर्याप्त नींद नहीं ले रहे होते हैं या हार्मोनल कंडीशन में कहें तो पीसीओडी की जो कंडीशंस हैं या अगर आपके यूट्रस में स्वेलिंग है तो उस समय भी और इवन प्रेगनेंसी तक में जो है आपके acne और Pimples के होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
तो सर, अगर बार-बार किसी को Pimples हो रहे हैं या फिर acne हो रहे हैं तो उनको क्या-क्या प्रिकॉशंस यूजुअली रखने चाहिए?
देखिए, अगर आपकी स्किन acne प्रोन है तो अपनी स्किन को बार-बार पानी से जरूर धोएं ताकि उसमें डस्ट, ऑयल और स्वेट का एक्युमुलेशन ना हो।
हम्म।
आप अपने चेहरे की डेड सेल्स को हटाने के लिए सॉफ्ट स्क्रब जैसे मोटे बेसन का या संतरे के छिलके का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो भी आपके acne या Pimples पेप्यूल फॉर्म में है या कॉमेडोन फॉर्म में है उनको स्क्वीज आउट बिल्कुल ना करें, तो ये सावधानी जरूर बरतें।
हम्म। सर, अगर किसी को acne और Pimple है तो किस स्टेज के बाद उन्हें डॉक्टर के पास जाना चाहिए?
Acne और Pimples के अलग-अलग फेज होते हैं जिसको हम ग्रेड में बांटते हैं। ग्रेड वन और ग्रेड टू फेज में, क्योंकि acne या Pimples आपके केवल व्हाइट हेड, ब्लैक हेड, छोटे-छोटे पेप्यूल्स के फॉर्म में होते हैं, वो बहुत ज्यादा सीवियर नहीं होते हैं, बहुत पेनफुल या इन्फ्लेम्ड कंडीशन में नहीं होते हैं।
हम्म।
तो ग्रेड वन और ग्रेड टू में किसी ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं होती है।
हम्म।
आप अपनी डाइट में सुधार करके, आप अपनी स्किन को हाइड्रेट करके और साथ ही साथ में कुछ घरेलू उपाय करके भी अपने acne और Pimples को कम कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके के acne और Pimple की कंडीशन ग्रेड थ्री में पहुंच गई है, यानी आपके acne में जो पेप्यूल्स हैं उसमें पस फॉर्मेशन होने लग गया है, बहुत ज्यादा इन्फ्लेमेशन की कंडीशन आ गई है, वो सिस्टिक फॉर्म में आ गए हैं, तो तब निश्चित रूप से आपको ट्रीटमेंट की जरूरत पड़ती है।
हम्म।
इस कंडीशन में आपको अपने नजदीकी डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी चाहिए।